मातृ साधक काली प्रिया की तरफ से आप सबको नमन। ओम काली। तो आज मैं आ गई हूँ और एक नई वीडियो के साथ। मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट किया था तंत्र के गूढ़ ज्ञान के ऊपर, उसके इतिहास के ऊपर। तो उस सीरीज़ में मैंने पहले ही तीन वीडियोस बना दिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, ये उसी सीरीज़ का चौथा वीडियो है। तो वीडियो शुरू करूँ उससे पहले आप सबसे निवेदन है, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे, ज्ञानवर्धक लगे, उपयोगी लगे तो आप लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। देवी की सब पे असीम कृपा रहे। ओम काली। तो चलिए शुरू करते हैं। एक छोटा सा प्रयोग सीखिए, सुन लीजिए। दीपावली की रात को काले उल्लू की आंख निकालिए, उसको फिर भून डालिए, उसका चूर्ण बना लीजिए। जब वो चूर्ण आप अपने शरीर पर लगाओगे तो आप अदृश्य हो जाओगे। आप सबको देख सकोगे पर आपको कोई भी नहीं देख पाएगा। इसी प्रकार उल्लू की जो हड्डी होती है ना, उसको पीस कर आँख में रगड़ने से कोई भी अगर गड़ा हुआ खजाना अगर होता है तो दिखाई देने लगता है। लेकिन यह जो उल्लू है ये पुष्य नक्षत्र में ही पकड़ा जाना चाहिए। तो ये सब पढ़कर हंसी आती है, है ना। अब ये काला उल्लू कहाँ से मिलेगा और वो भी पुष्य नक्षत्र में ही पकड़ना पड़ेगा। इन सब का मतलब क्या हुआ? इन सब का अर्थ यह है कि ये जो इस प्रकार के नुस्खे दिखाए जाते हैं बहुत सारे बुक्स में, पब्लिकेशंस में, जो असंभव है और संभव मान लीजिए हो भी गए तो अदृश्य होने के स्थान पर ना आदमी अंधा ज़रूर हो जाएगा। फिर सारी दुनिया उसे देख सकेगी और दुनिया को वो नहीं देख सकेगा। इस तरह की जो बेहुदा पुस्तकें हैं ना, वो समझदार लोगों को इस ओर से और भी घृणा करने का अवसर दिया है। वशीकरण के लिए और एक मज़ेदार विधि सुनिए। प्रेमिका का नाम लिखकर शहद में डुबोकर हर गुरुवार धूप दिखाना है और शनिवार के बाद वह कागज़ प्रेमिका के घर में डाल देना है। ऐसा करने से क्या होगा, प्रेमिका वश में आ जाएगी। तो किसी ने ठीक ऐसा ही किया। सब करने के बाद विश्वास हो गया उसको कि चलो टोटका मेरा सिद्ध हो गया, काम कर गया है। तो वो जाके अपने उसको पूछता है अपनी प्रेमिका को, प्रिय चलो साथ में चलते हैं। तो प्रेमिका कुछ ना बोलते हुए उसको लपेट मार दी, ठीक है। तो <laughs> तंत्र मंत्र यंत्र के नाम पर जो साहित्य पब्लिश हो रहे हैं उसकी जो वैलिडिटी है, प्रामाणिकता है, उस पर बहुत बड़ा चिन्ह लगा हुआ होता है। साबर मंत्र से जादू करना, असम बंगाल का जादू, फिर गोरखनाथ, मच्छिंद्रनाथ, भैरवनाथ, औघड़नाथ के नाम पर जो अजब तमाशा ये सब हो रहा है। साबर मंत्र के नाम पर तो बड़े ही मज़ेदार हास्यपद बात कहकर ज्ञाताओं ने अपनी बेवकूफ़ी की बड़ी सफाई से पर्दा डाल दिया है। वास्तव में वास्तविक तंत्र साहित्य संस्कृत या अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में है।
मंत्राति भी ध्वनि विज्ञान के आधार पर उसमें है। संस्कृत क्लिष्ट भाषा है। वो बोलते हैं ना, हर मंत्र में एक कीलक छुपा होता है, मतलब भगवान शिव ने श्राप दे दिया है सब मंत्र को, तो वो कीलक पहले हटाना होता है। तो संस्कृत कीलष्ट भाषा ही है। तो मंत्र स्मरण रखना ये सब सबके वश की बात नहीं है। अतएव इसीलिए इस प्रकार की एक घटना का सहारा लिया गया कि एक बार शिव और पार्वती भ्रमण पर निकले। एक घने जंगल में आने पर शंकर भगवान बहुत प्रसन्न हो गए। उन्होंने देखा कि जो एक साधक है, संसार को दी गई उनकी ही तंत्र विद्या की साधना कर रहा है। वह रुक गए, पर घबरा गए कि वो मंत्रों का उच्चारण ठीक से नहीं कर पा रहा है। अशुद्ध उच्चारण के कारण उसके अनिष्ट की संभावना थी। तो घबराकर पार्वती की ओर देखा, बोले, मेरा यह भक्त तो अशुद्ध उच्चारण के कारण संकट में पड़ जाएगा। इस पर पार्वती ने शंकर से कहा, प्रभु, इसमें आपका दोष है। इतनी कठिन शब्द रचना आपने की ही क्यों? इसे सरल भाषा में करिए। तब भगवान शंकर ने मंत्र विद्या का सरलीकरण कर दिया और यह सरलीकरण शाबर विद्या था। ठीक है, तो आज इस सरलीकरण के नाम पर तंत्र की दुर्गति हो गई है। सरलीकरण इस सीमा तक लोगों द्वारा कर दिया गया है कि वह मखौल ही बन गया। कम से कम भारत में ऐसा कोई गांव या शहर ना होगा कि जहां कोई ओझा या तांत्रिक ना हो। आश्चर्य की बात है कि अनपढ़ गवार किस्म के लोग ही गांव देहात में इस कार्य को करते मिलेंगे। कोई शिक्षित एलिट क्लास आपको नहीं मिलेगा इसमें। इस कारण जब साबर मंत्र इन तक आए तो इन लोगों ने इसका रूप और भी विकृत कर दिया, बेकार कर दिया। जब पढ़ा लिखा वर्ग यह मंत्र सुनता है, हराम का जाया तू किधर से आया, इसे क्यों काट खाया, जा जा जा, हराम का जाया, तेरे बाप का क्या खाया, तेरी माँ बहन जी ना करे, कसम गोरखनाथ की, ये सब क्या मंत्र है, है ना? क्या बेकार की बातें हैं ये सब। आप ही विचार करें, यह भी कोई मंत्र है क्या? इस तरह के मंत्र जाप मखौल नहीं है तो क्या है? ये सब तो मजाक है, पूरा तरह से तंत्र का मजाक है, साबर मंत्र का मजाक है। आशा यह है कि इस प्रकार तंत्र शास्त्र विकृत हो गया है, बेकार हो गया है। अब यदि समाज का एक वर्ग इसे घृणा, नफरत, अशुद्ध ढोंग, अविश्वास की भावना से देखता है तो उसमें उसका क्या गलती, उसका क्या ही अपराध होगा। इसी कारण आज तंत्र उपेक्षित सा है। तो आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस पर और भी वीडियोस बनेंगे। तो आज के लिए इतना ही। देवी सब पे कृपा करे। ओम काली।